आज हम लेकर आए हैं आप सभी के लिए मैदा का खस्ता litti, जो चना के साथ खाने में बहुत अच्छा लगता है। मार्केट के खा खा कर बोर हो गए हो तो घर पे बनाइए मैदा का खस्ता litti और चना। दोस्तों आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है, चाट के जैसा खाने में लगता है। तो एक बार इस प्रकार से ज़रूर बनाइए। तो चलिए अब हम बनाने का शुरू करते हैं। litti बनाने के लिए लिए हम एक कटोरा मैदा, जो मेरा आधा किलो है, आप देख सकते हैं। उसमें डालेंगे एक बड़ी चम्मच घी, आधा चम्मच खाबर सोडा, आधा चम्मच जमाइन मंगरैला, आधा चम्मच डालेंगे नमक। आप देख सकते हैं सबको डालकर अच्छे तरह से मिला लेना है। इसी प्रकार से मेरा मैदा अच्छे तरह से मिला हुआ होना चाहिए तो मेरा litti ज़्यादा खास्ता और टेस्टी बनेगा। आप देख सकते हैं दोस्तों मेरा मैदा अच्छी तरह से मिल चुका है। अब इसको हम गर्म पानी से हल्का हल्का पानी डालकर सानेंगे। ठंडा पानी से नहीं सानना है, गर्म पानी से सानना है। हल्का हल्का पानी डालकर, नहीं तो मेरा मैदा गीला हो जाएगा तो litti अच्छा नहीं बन पाएगा। तो इसे ज़्यादा टाइट भी नहीं सानना है, ज़्यादा गीला भी नहीं सानना है। इसको हल्का हल्का पानी डालकर सानना है। तो देख सकते हैं मेरा आटा सनाने लगा है। दोस्तों एक बार इस प्रकार से बनाइए घर पर, बिल्कुल मार्केट के जैसा बनता है। आप देख सकते हैं मेरा आटा सान का डो तैयार हो चुका है। अब इसे ढककर हम 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे, इसे मेरा मैदा फूलकर सेट हो जाएगा। तो चलिए हम अपना तब तक सत्तू तैयार कर लेते हैं। तो सत्तू लिए हैं 100 ग्राम, जो मेरा एक कटोरा है उसमें डाले हैं पाँच छः कटी हुई लहसुन, थोड़ा सा डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च, जो हमने कुछ ज़्यादा काट लिया था तो थोड़ा बचा लिए हैं, थोड़ा सा कटी हुई अदरक, एक ठो कटी हुई प्याज आप देख सकते हैं। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच जमाइन मंगरैला, जिससे मेरा सत्तू टेस्टी बनेगा। आधा चम्मच नमक है, उसमें डालेंगे तीन चम्मच सरसों तेल। हम अचार का तेल डाल रहे हैं, आपके पास ना हो तो आप कच्चा सरसों तेल डाल सकते हैं। इसमें डालेंगे एक ठो नींबू, जिससे मेरा सत्तू टेस्टी होगा और खाने में अच्छा लगेगा। तो चलिए हम सबको डालकर अच्छे तरह से मिलाएंगे। अब आप देख सकते हैं नींबू को निचोड़ ली है, इसी प्रकार से मिला लेना है। चम्मच से मिलाने में नहीं बने तो हाथ से अच्छे तरह से मिला लेना है। आप देख सकते हैं हम हमें अच्छे तरह से मिला लेना है इसी प्रकार से। आप देख सकते हैं मेरा सत्तू कितना अच्छा से मिलकर तैयार है। अब ज़्यादा सूखा ना रहे इसलिए थोड़ा सा डाले हैं पानी का फुहारा, जिससे मेरा सत्तू ज़्यादा रूखा रूखा ना रहे या हल्का सा नरम सा हो जाए और भरने में दिक्कत ना हो। तो आप देख सकते हैं दोस्तों मेरा मैदा कितना अच्छा से 20 मिनट बाद फूलकर सेट हो चुका है। अब इसे छोटे छोटे लोई में हम तोड़ लेंगे सारे मैदा को। आप देख सकते हैं आधा किलो मैदा से कितना सारा litti घर पर बना सकते हैं बहुत कम खर्च में। अब सारे लोई को हम तोड़ लिए हैं। अब इसमें भरेंगे सत्तू जो हमने तैयार किया है। आप देख सकते हैं इसी प्रकार से भरना है, बहुत आसानी से आप भर सकते हैं, इसमें थोड़ा भी दिक्कत नहीं होता भरने में। इसी प्रकार से भर लेना है, थोड़ा भी फटता भी नहीं है इस प्रकार से भरने वाला litti. आप देख सकते हैं कितना अच्छा से भरा चुका है मेरा litti. इसी प्रकार से सबको हम भर लेंगे।
आप देख सकते हैं, एक बार इस प्रकार से ज़रूर बनाइए, बिल्कुल मार्केट के जैसा बनता है। आप देख सकते हैं मेरा litti थोड़ा भी मेहनत नहीं लगता भरने में। दोस्तों मार्केट के बार बार खाते हैं, घर पर खाने का कुछ मज़ा ही अलग है। तो आप देख सकते हैं सारे litti को हम इसी प्रकार से भर लिए हैं और थोड़ा सा बचा हुआ है उसको भी भर लेंगे। मेरा सारा litti भरा चुका है। अब हम डालेंगे कढ़ाई में रिफाइन, जो आप देख सकते हैं हमने गैस पर गर्म होने के लिए चढ़ा दिए हैं। आप देख सकते हैं रिफाइन हम डाल दिए हैं। अब रिफाइन को चेक कर लेते हैं कि मेरा गर्म हुआ है कि नहीं। तो मेरा रिफाइन गर्म हो चुका है, तो उसमें डाले हैं litti जो हमने बनाकर तैयार किया है। इसी प्रकार से डालना है, ज़्यादा तेज़ आंच पर litti को नहीं पकाना है, नहीं तो ऊपर से लाल हो जाएगा, शायद अंदर से न सीज पाए। तो इसीलिए इसे धीमी आंच पर पकाना है, जो अच्छा से पक भी जाए और सीज भी जाए और खस्ता भी हो जाए। नहीं तो तेज़ आंच पर पकाने से मेरा litti खस्ता नहीं हो पाएगा, अंदर से कच्चा कहीं रह जाएगा। तो इसी प्रकार से धीमी आंच पर पकाना है, बिल्कुल मीडियम पर भी नहीं पकाना है और ना बिल्कुल तेज़ पर पकाना है। आप देख सकते हैं मेरा litti लाल होने लगा है, कितना अच्छा से एक भी नहीं फटा। इस प्रकार से भरने से फटता भी नहीं और बहुत कम समय में बहुत जल्दी आप भर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, ऐसा litti एक बार ज़रूर बनाकर खाइए, बहुत कम समय में बनता है और बहुत कम खर्च में। आप देख सकते हैं इसी प्रकार से सारे litti को हम छान कर निकाल लेंगे।
अगर आपको litti के साथ खाने वाला चना बनाना हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप देखकर बना सकते हैं। और मेरा recipe पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।